जय हिंद दोस्तों। तो आज की क्लास में हम लोग SSC GD reasoning का 2021 का प्रीवियस ईयर का सभी अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे। तो आप लोग क्लास में शुरू से अंत तक बने रहे और इन सारे क्वेश्चनों को अच्छी तरह से समझने का प्रयास करें, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन है ना आपके एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे हैं। तो आप लोग क्लास को थोड़ा भी मिस मत कीजिए और इन सारे क्वेश्चनों को अच्छी तरह से करने का प्रयास कीजिए। तो चलिए आप लोग को ज़्यादा समय न लेते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमारा सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है, तो सबसे पहला क्वेश्चन कहता है क्या कि दिए गए विकल्पों में से उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पे आ सकती है। कहता है जो श्रृंखला दिया गया है इसमें प्रश्न चिन्ह के स्थान पे आ सकती है। जो चार ऑप्शन दिया गया इनमें से हमें कोई एक संख्या को चूज करना है जो वहाँ पे आ सकती है। ठीक है, अगर देखिए दोस्तों, अगर आप लोग के पास ऐसा क्वेश्चन आए ना, तो सबसे पहले आप लोग क्या करना है कि सबसे पहले काम हमारी होती है कि देखनी है हमें कि जो श्रृंखला लिखी गई है किस लॉजिक पे लिखा गया है, मतलब किस प्रकार से लिखा गया, उसी प्रकार से हमें प्रश्नवाचक चिन्ह पे आए हुए संख्याओं को ज्ञात करना होता है। ठीक है, तो देखिए हमारा श्रृंखला क्या है, श्रृंखला हमारा क्या एक है, दो है, नौ है, चौंसठ है और आगे हमारा प्रश्नवाचक का चिन्ह है। यहाँ पे जो संख्या आएगी वही हमें तो ज्ञात करना ही है। देखिए श्रृंखला कैसे लिखा गया है, तो श्रृंखला लिखा गया है ना, बहुत ही मज़ेदार लॉजिक है, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो आप लोग एक बार लाइक ठोक दीजिए इस लॉजिक के लिए, क्योंकि बहुत ही दमदार लॉजिक है। ठीक है, क्योंकि आप लोग से मुझे लगता नहीं कि आप लोग यहाँ पे कर पाएंगे, क्योंकि लॉजिक ही बहुत ही मज़ेदार है। ठीक है, अब देखिए लॉजिक क्या है, तो लॉजिक यहाँ पे क्या किया गया है, देखिए सबसे पहले क्या एक कुछ लिखा है ना, एक के पावर जीरो करके लिखा है। क्या किया है कि एक के पावर जीरो किया है। फिर देखिए दो को कैसे लिखा है, तो दो के पावर वन किया है। फिर देखिए नौ कैसे लिखा है, तो नौ को तीन के पावर दो किया है। फिर देखिए चौंसठ कैसे लिखा है, तो चार के पावर तीन किया है। ठीक है, कैसे क्या किया है कि चार के पावर तीन किया है। तो देखिए चार के पावर क्या किया है, तीन किया है। ठीक है, अब चार के पावर, अब देखिए एक के पावर जीरो करके एक लिखा है, दो के पावर एक करके दो लिखा है, तीन के पावर दो करके तीन नौ लिखा है और चार के पावर तीन करके चौंसठ लिखा है। तो आगे किसका पावर करेंगे, कौन सी संख्या करेंगे, पावर कितना लिखेंगे। तो इससे पहले हमको क्या करना है, फिर यहाँ पे अब हमको लॉजिक ढूंढना है। अब देखिए लॉजिक क्या मिल रहा है, तो लॉजिक हमको यहाँ पे यही मिल रहा है कि देखिए जब पहली संख्या से दूसरी पे जा रहे हैं तो देखिए बेस में जो बेस मारा है कि देखिए इसमें भी क्या हो रहा है, एक का वृद्धि हो रहा है। मतलब क्या कि जब एक से कहाँ जा रहे हैं दो पे, तो एक में एक जोड़ेंगे दो पे जाएंगे। अब यहाँ पे भी देखिए कि पावर में भी देखिए यहाँ पर एक का वृद्धि हो रहा है, मतलब कि पहली संख्या में पावर जीरो है, दूसरी में कितना हो रहा है, प्लस एक हो रहा है। ठीक है, अब चलिए हम देखिए फिर दूसरी से तीसरी पे जाके देखते हैं। जब दूसरी से तीसरी पे जा रहे थे यहाँ पे भी देखिए एक का वृद्धि हो रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे पावर में भी देखिए एक का वृद्धि यहाँ पे भी हो रहा है, पावर में भी देखिए एक का वृद्धि हो रहा है, तो पावर में भी एक से दो हो रहा है। फिर देखिए हम लोग अब तीसरी संख्या चौथी मतलब तीन से चार पे जा रहे हैं, फिर देखिए यहाँ पे बेस में भी एक का वृद्धि हो रहा है, फिर देखिए यहाँ पे पावर में भी एक का वृद्धि हो रहा है, दो से कितना हो रहा है, तीन हो रहा है। तो यही काम हमें यहाँ पर भी करना होगा। तो फिर इसमें एक का वृद्धि करेंगे तो चार में एक का वृद्धि करेंगे कितना हो जाएगा हमारा, पाँच हो जाएगा। और फिर पावर में भी एक का वृद्धि करेंगे तो पावर में एक का वृद्धि करेंगे तो तीन कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। अर्थात जो प्रश्नवाचक पे जो संख्या आएगी वो क्या आएगी, पाँच के पावर चार आएगा। और हम लोग जानते हैं कि पाँच के पावर चार का वैल्यू कितना होता है, तो छः सौ होता है। कितना होता है? 625 होता है। तो आपका कौन सा ऑप्शन 625 दिया है? तो ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा 625। समझ में आया लॉजिक? बहुत ही मजा आया ना? तो लाइक ठोक ठोकिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। और हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए इसी तरह के लॉजिक को समझने और सीखने के लिए। चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अब देखिए हमारा जो अगला क्वेश्चन है इसको हम लोग अच्छी तरह से करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन कहता है कि एक काल्पनिक गणितीय प्रणाली में प्रतीक माइनस का अर्थ जोड़ हो रहा है, ठीक है। कहता है कि जो प्रतीक माइनस है ना इसका अर्थ जोड़ हो रहा है, ठीक है। हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं माइनस का अर्थ क्या हो रहा है, जोड़ जोड़ हो रहा है। फिर कहता है कि प्रतीक प्लस का अर्थ भाग हो रहा है, तो कहता है जो प्रतीक प्लस है ना इसका उसने भाग में चेंज कर रहा है। फिर कहता है कि आगे गुना का अर्थ घटाव हो रहा है, कहता है कि जो गुना है ना इसका अर्थ उसने घटाव कर रहा है। फिर कहता है कि प्रतीक भाग का अर्थ गुना हो रहा है। फिर कहता है जो प्रतीक भाग है ना इसका अर्थ क्या हो रहा है, गुना हो रहा है। तो कहता है कि निम्नलिखित व्यंजक का मान क्या होगा, जो हमारे पास जो व्यंजक दिया गया था इसका मान क्या होगा। तो अब देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करना है कि इस व्यंजक में चिन्ह को चेंज करना है। देखिए हमारा व्यंजक क्या है तो 144 है, पहला कितना 144 है। इसके बाद चिन्ह क्या है, गुना। गुना को हम लोग किस में बदल रहे हैं, देखिए गुना को हम लोग माइनस में बदल रहे हैं, गुना को किसमें बदल रहे हैं तो माइनस में बदल रहे हैं, तो माइनस कितना हो जाएगा हमारा 35 हो जाएगा। फिर देखिए प्लस को किसमें बदल रहे हैं तो प्लस को भाग में बदल रहे हैं तो भागा कितना हो जाएगा हमारा, भागा हो जाएगा 7। फिर देखिए भाग को किसमें बदल रहे हैं, गुना में बदल रहे, गुना कितना हो जाएगा हमारा 12, और माइनस को किसमें बदल रहे हैं प्लस, प्लस कितना हो जाएगा हमारा 3 हो जाएगा। कोई दिक्कत? अब चलिए अब हम लोग पर देखिए सबसे पहले कहते हैं कि 7 में 35 में डिवाइड करते हैं तो कितना जाम में होगा, 5 बार में होगा। फिर देखिए अब यहाँ पे क्या होगा, 5 और 12 को गुना होगा तो 5 और 12 कितना हो जाएगा हमारा, गुना करेंगे तो 44 हो जाएगा, सॉरी 60 हो जाएगा, बारह पंचे साठ। तो देखिए माइनस कितना हो जाएगा हमारा यहाँ पे 60 हो जाएगा और प्लस का 3 है, प्लस का 3 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा 144 प्लस 3 कितना हो जाएगा हमारा 147 माइनस का कितना हो जाएगा 60। तो बराबर हमारा कितना आ रहा है, बराबर कितना आ रहा है हमारा, तो एक सौ सैंतालीस में 60 माइनस किया जाए तो बराबर में कितना आ रहा है 87 आ रहा है। अर्थात अब देखिए आपका कौन सा ऑप्शन 87 है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कोई दिक्कत समझने में? चलिए अगला क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। बहुत ही मजा आएगा आज की क्लास में, तो आप लोग बने रहे हमारे साथ ऐसे ऐसा ही क्वेश्चन करने के लिए। अब देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है क्या कि दिए गए विकल्पों में से उस अक्षर समूह का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। कहता है कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी अक्षर समूह आएगी, दिए गए ऑप्शन में से यही हमें चूज करना होगा। फिर दोस्तों हम लोग यहाँ पे करना है, फिर लॉजिक ढूंढना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग अक्षर समूह को लिखते हैं। तो अक्षर समूह हमारा क्या है, यू है, के है और टी है। फिर हमारा क्या क्या है, पी है, एफ है और ओ है। फिर देखिए हमारा के के है, ए है, जे है।
आगे तो प्रश्नवाचक का चिन्ह है, यहाँ पे तो हमें ज्ञात ही करना है। अब हमको भी देखना है कि पहले अक्षर समूह से दूसरे पे हम लोग कैसे जा रहे हैं, फिर दूसरे से तीसरे पे कैसे जा रहे हैं, उसी हिसाब से हम लोग को प्रश्नवाचक चिन्ह पे भी जाना पड़ेगा। तो हम लोग देखिए जब पहले से शुरुआत करते हैं, अब देखिए हम लोग यू से पी पे जा रहे हैं। अब यू कितना नंबर होता है इक्कीस, पी कितना होता है सोलह, तो पाँच कम करके जा रहे हैं। यू से पी पे जा रहे हैं कितना, पाँच कम करके जा रहे हैं। फिर देखिए के से एफ पे जा रहे हैं, के ग्यारह, एफ कितना होता है छः, फिर देखिए पाँच कम करके जा रहे हैं, कोई दिक्कत। अब देखिए टी कितना होता है बीस और ओ कितना होता है पंद्रह, फिर देखिए पाँच कम करके जा रहे हैं, कोई दिक्कत। तो यहाँ पे हमको क्या दिख रहा है, यही दिख रहा है कि जब पहला अक्षर समूह से दूसरा अक्षर समूह पे जा रहे हैं तो इसके प्रत्येक अक्षर में पाँच कम करके जा रहे हैं, कितना पाँच कम करके जा रहे हैं। फिर देखते हैं यही लॉजिक आगे काम करता है कि नहीं। अब देखिए पी से कहाँ जा रहे हैं, के पे जा रहे हैं, पी कितना सोलह, के कितना ग्यारह, फिर यहाँ पे देखिए पाँच कम करके जा रहे हैं। अब देखिए एफ से ए पे जा रहे हैं, फिर यहाँ भी देखिए पाँच कम करके जा रहे हैं, क्योंकि एफ छः और ए वन, तो छः में एक पाँच कम करेंगे तो कितना होगा, वन हो जाएगा। फिर देखिए ओ दस, ओ पंद्रह और जे दस, फिर यहाँ पे देखिए पाँच कम करके जा रहे हैं, मतलब कि अब हमें यहाँ पे लॉजिक मिल गया। तो सर लॉजिक क्या मिल गया, तो प्रत्येक अक्षर समूह में दूसरे अक्षर समूह में जब जाते हैं तो प्रत्येक अक्षर में पाँच कम करके जाते हैं, तो वही काम हम आगे भी करेंगे। चलिए के में पाँच कम कीजिए, तो के में पाँच कम करेंगे, के ग्यारह में पाँच कम करेंगे, एफ कितने नंबर पे हमारा होता है, छः नंबर पे कौन होता है, एफ होता है, तो एफ हो गया। अब फिर हमें ए में पाँच कम करना है, तो ए भैया एक नंबर पे। अब यहाँ पे बच्चा बहुत लोग गलती करते हैं कि जब सर एक ए हमारा एक नंबर पे है तो उसमें पाँच कैसे कम करेंगे, तो बुड़बक लोग जो होते हैं ना, देखिए सुनिए होता क्या, जब ए हमारा एक नंबर पे है और इसमें आपको पाँच दस पंद्रह एक चार पाँच माइनस करने के लिए तो इसका मतलब कि आपको जेड से उल्टे शुरू हो जाना, जेड से किधर से, जेड से हो जाना। अर्थात अगर ए में एक कम करेंगे तो जेड पे जाएंगे, दो कम करेंगे तो वाई पे जाएंगे, तीन कम करेंगे तो एक्स, चार कम करेंगे डब्लू और पाँच कम करेंगे तो भी पे जाएंगे। अर्थात अगर हम लोग ए में पाँच कम करेंगे तो कहाँ जाएंगे, भी पे जाएंगे, ठीक है। फिर हम लोग जे में पाँच कम करेंगे, जे दस नंबर पे पाँच कम करेंगे तो ई पाँच, पाँच में हमारा क्या होता है, ई होता है, तो हमारा अगली अक्षर क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। अर्थात हमारा जो अगली अक्षर समूह आएगा हमारा वो क्या आएगा, एफ भी ई आएगा। कौन आएगा, एफ भी आएगा। तो देखिए कौन सा ऑप्शन है, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा एफ भी ई। समझने में कोई दिक्कत, कोई परेशानी? चलिए अगले क्वेश्चन पर चले। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन देखिए, तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कहता है क्या कि जिस प्रकार फैक्ट्री उत्पादन से संबंधित है उसी प्रकार रसोई डैश से संबंधित है। अब कहता है कि फैक्ट्री जो होती है उत्पादन से संबंधित है, कैसे संबंधित है? अब एक चीज़ बताइए, फैक्ट्री में क्या होता है, कोई भी चीज़ बनता है। फैक्ट्री में क्या होता है, तो कोई चीज़ बनता है, क्या किसी चीज़ का बनता है या किसी नया चीज़ का निर्माण होता है, तो यही सब काम होता है ना फैक्ट्री में, या कोई चीज़ तैयार होती है, कोई पदार्थ तैयार होती है। तो उसी तरह से रसोई में क्या होता है, तो रसोई में खाना पकाया जाता है, खाना बनाया जाता है, क्या यही सब काम किया जाता है? तो आप ऑप्शन पे चलते, ऑप्शन कहता है कि हमारा सब्जी। अब एक चीज़ बताइए कि रसोई में सब्जी जो सब्जी उगाया तो जाएगा नहीं। अब मान लीजिए फल, फल फलों कहता है तो फल रसोई घर में उगता है क्या? नहीं उगेगा। कहता है कि आयोजन, तो रसोई घर में किस चीज़ का आयोजन होता है? तो नहीं होता। कहता हाँ पकाने, कुक, मतलब कि रसोई घर में खाना पकाया जाता है या पकाने का काम किया जाता है। जिस प्रकार से फैक्ट्री में उत्पादन, किसी चीज़ का उत्पादन का काम कर काम किया जाता है, किसी नया चीज़ बनाने का काम किया जाता है, उसी तरह से रसोई घर में खाना पकाने या बनाने का कार्य किया जाता है। अर्थात यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पकाने, मतलब कि कुकिंग करते हैं, खाना पकाते हैं, बनाते हैं। कोई दिक्कत? अगला क्वेश्चन पर चलें। हमारा अगला क्वेश्चन कहता है क्या, कहता है कि उस सही विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए शब्दों के उस क्रम को दर्शाता है जिस क्रम में वे अंग्रेजी शब्दकोश में आते हैं। ठीक है, अब हमारा जो ये शब्द दिया गया कहता है कि इन सभी को अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार सजाना है। अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार सजाने का मतलब होता है कि इसके प्रत्येक अक्षर को, प्रत्येक वर्ण के प्रत्येक अक्षर को देखना है कि अंग्रेजी वर्णमाला में सबसे पहले कौन आता है। ठीक है, जो सबसे पहले आएगा वो उसका जो जिस वर्ण का अक्षर सबसे पहले आएगा वह वर्ण सबसे पहले आ जाएगा। अब देखिए कि एम ओ एन, देखिए हमारा जो एम ओ एन है, M O N, M O N, M O N, M O N, देखिए ये पांचों वर्ड में M O N, M O N, M O N है, तो यहाँ से हमें पता नहीं चलेगा एम ओ एन तक। ठीक है, उससे आगे फिर हम लोग अगले अक्षर पे चलते हैं। अब देखिए अगला अक्षर हमारा क्या है, के है, फिर देखिए हमारा क्या है, ई है, फिर देखिए हमारा क्या है, ओ है, फिर देखिए ए है और एस है। अर्थात अगला जो अक्षर है सभी पांचों वर्ड का भिन्न भिन्न अक्षर। ठीक है, इन सभी को हम उठाते हैं। पहला कौन है, के है, दूसरा कौन है, ई है अक्षर, तीसरा कौन है, ओ है, चौथा का ए है और पांचवा का एस है। हो गया, ये सभी अक्षर क्या है, पांचों वर्ड का भिन्न भिन्न अक्षर है। अब इनमें से हमको देखिए चूज करना है। अब देखिए कि इन सभी में अंग्रेजी वर्णमाला में सबसे पहले कौन आता है, तो ए आता है, अर्थात ए अक्षर वाले जो वर्ड होगा वो सबसे पहले आएगा। तो ए अक्षर वाले वर्ड हमारा कौन सा है, चार नंबर पे है, तो चार नंबर भैया हमारा क्या होगा, सबसे पहले आ जाएगा। फिर ए के बाद कौन आएगा, अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार ई आएगा, तो ई अक्षर वाले कौन सा वर्ड है, तो सेकेंड नंबर वर्ड है, तो सेकेंड नंबर हमारा किसने दो नंबर पे आ जाएगा। फिर ई के बाद अंग्रेजी वर्णमाला में कौन आएगा, तो के आता है, तो के वाला कौन सा हमारा फर्स्ट नंबर है, तो फर्स्ट नंबर हमारा कितना थर्ड नंबर में आ जाएगा। फिर के के बाद कौन आएगा हमारा, ओ आएगा, तो ओ वाला कौन सा है, तीन नंबर है, तो ये कितने नंबर पे आएगा, चार नंबर पे आ जाएगा। और सबसे लास्ट में एक बचा तो पाँच नंबर वाले आ जाएगा। तो देखिए ये सभी हमारा क्या होगा कि अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार सज गया, अर्थात अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार सजाने के बाद यह इस तरह से सज रहा है, मतलब कि चार नंबर में जो वर्ड है वो एक नंबर में आ रहा है, जो दो नंबर में है वो दो नंबर में ही है, जो एक नंबर पे था वो तीन नंबर पे आ गया, जो तीन नंबर पे था चार पे, और जो पाँच पे था वो पाँच पे। तो ऐसा ऑप्शन देखिए कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर ए देखिए फर्स्ट एक से शुरू है तो ये होगा नहीं। बी देखिए कहता है कि चार दो एक तीन पाँच, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो रहा है, करेक्ट आंसर हो रहा है।
कोई दिक्कत? चलिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है, कहता है क्या कि उस संख्या की पहचान करें जो निम्नलिखित श्रेणी से संबंधित नहीं है। जो हमारे यहाँ श्रेणी दिया गया है इस श्रेणी से कौन सी संख्याएं संबंधित नहीं है। चलिए अब सबसे पहले हम लोग देखिए अपनी श्रेणी को लिखते हैं। श्रेणी क्या हमारा है, सोलह है, सत्रह है, पच्चीस है, बावन है, एक सौ सोलह है और दो सौ तैंतालीस है। ये हमारा क्या है, श्रेणी है। अब देखिए श्रेणी लिखा क्या है। देखिए श्रेणी कैसे लिखा गया है कि जब हम लोग पहले अक्षर से दूसरे पे जा रहे हैं, जब हम लोग पहले अक्षर से दूसरे पे जा रहे हैं तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि एक का क्यूब करके ऐड हो रहा है। एक का क्यूब कितना होता है, एक का क्यूब कितना होता है तो एक होता है, तो अर्थात सोलह में एक ऐड करेंगे कितना हो जाएगा हमारा, सत्रह हो गया। फिर देखिए जब सत्रह से पच्चीस पे जा रहे हैं, फिर जब हम लोग सत्रह से पच्चीस पे जा रहे हैं तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे दो का क्यूब करके हम लोग ऐड करें, कितना, दो का क्यूब कितना होता है आठ, देखिए प्लस आठ हो रहा है। यहाँ कितना देखिए प्लस एक हो रहा है, यहाँ पे कितना प्लस आठ, सत्रह में आठ जोड़े तो कितना हो रहा है पच्चीस, अर्थात दो का क्यूब ऐड करके हम लोग जा रहे हैं। फिर देखिए जब हम लोग पच्चीस से बावन पे जा रहे हैं तो यहाँ पे देखिए तीन का क्यूब करके जा रहे हैं, तीन का क्यूब मतलब कि इसमें देखिए सत्ताईस ऐड हो रहा है, अर्थात पच्चीस में अगर हम लोग सत्ताईस ऐड करेंगे तो कहाँ जाएंगे हम लोग बावन पे जा रहे हैं। फिर देखिए यहाँ पे हम लोग जब बावन से एक सौ सोलह पे जा रहे हैं तो यहाँ पे देखिए चार का क्यूब हो रहा है, चार का क्यूब मतलब कि चौंसठ ऐड हो रहा है, कितना ऐड हो रहा है चौंसठ। बावन में अगर हम लोग चौंसठ ऐड करेंगे कहाँ जाएंगे हम लोग एक सौ सोलह पे जा रहे हैं। अर्थात यहाँ पे हमें लॉजिक क्या दिख रहा है, तो लॉजिक दिख रहा है कि पहले अक्षर दूसरे पे जा रहे हैं तो एक का क्यूब, फिर दूसरे तीसरे पे जा रहे हैं तो दो का क्यूब, फिर तीसरे चौथे पे जा रहे हैं तीन का क्यूब, फिर चार का क्यूब, तो आगे भी किसका क्यूब होगा, इसी तरह से पाँच का क्यूब होगा। तो पाँच का क्यूब हमारा कितना होता है एक सौ पच्चीस होता है ना, पाँच का क्यूब कितना होता है एक सौ पच्चीस होता है। अर्थात अगर एक सौ सोलह में, एक सौ सोलह में अगर हम लोग एक सौ पच्चीस ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा दो सौ इकतालीस हो जाएगा। देखिए छः पाँच ग्यारह, हाथ में एक दो एक तीन एक चार एक एक दो, दो सौ इकतालीस हो रहा है। बट यहाँ पे क्या लिखा गया है दो सौ तैंतालीस, अर्थात यह जो श्रेणी लिखा गया है जिस लॉजिक पे, उस लॉजिक के हिसाब से दो सौ तैंतालीस नहीं होना चाहिए, यहाँ पे एडजस्ट होगा दो सौ इकतालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा दो सौ इकतालीस हो जाएगा। अर्थात दो सौ जो तैंतालीस है यह इस श्रेणी से संबंधित नहीं है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा दो सौ तैंतालीस, इस श्रेणी से संबंधित नहीं रखता है, क्योंकि जिस लॉजिक पे श्रृंखला लिखा गया है, श्रेणी लिखा गया है, उस लॉजिक के हिसाब से वहाँ पे दो सौ इकतालीस एडजस्ट हो रहा है, लेकिन पहले से वहाँ पे दो सौ तैंतालीस लिखा गया, इसलिए दो सौ तैंतालीस गलत लिखा गया। कोई दिक्कत? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कहता है क्या, तो अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, कहता है कि छह मित्र P Q R S T और यू एक दूसरे से समान दूरी पर एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं। कहता है एस है ना यू और क्यू के बीच बैठा हुआ, पी कहता है कि एस के बाएं दूसरे हैं और टी के दाएं दूसरे हैं, ठीक है। फिर कहता है जो क्यू है ना टी और एस के बीच है, बैठा है, तो एस के सामने कौन बैठा हुआ। अब देखिए यहाँ पे कहता है कि छः मित्र है, कितने मित्र है, छः है, सभी केंद्र की ओर मुंह करके बैठा हुआ, एक दो तीन चार पाँच और छः मित्र हो गया, ठीक है। ये सभी केंद्र की ओर मुंह करके बैठा हुआ। पहले कहता है कि एस और जो एस है यू और क्यू के बीच में है। अब एक चीज़ बताइए, अभी यू और क्यू कहाँ होगा ये पता नहीं है। अगर हमारा यू यहाँ पे होगा तो क्यू भैया हमारा यहाँ पे होगा, अगर क्यू हमारा यहाँ पे होगा तो यू यहाँ पे होगा, लेकिन ये तो फिक्स है कि एस क्या होगा कि यू और एस के बीच में होगा। तो हम लोग यहाँ पे बुंदका दे दे कि यहाँ पे यू और क्यू दोनों में से कोई एक तो हंड्रेड परसेंट आएगा, इसलिए ये, ये दो स्थान फिक्स हो गया। आगे पढ़ते हैं, आगे कहता है कि पी है ना एस के बाएं दूसरा है, हमारा कहता है जो पी है एस के बाएं दूसरा है, तो एस के बाएं दूसरा है, अर्थात पी हमारा कहाँ पे है, यहाँ पे है, पी हमारा कहाँ है, यहाँ पे है, ठीक है। फिर कहता है क्या कि बाएं दूसरे हैं और टी के दाएं से दूसरा है। अब पी जो है ना टी के दाएं से दूसरा है, तो टी के दाएं का मतलब पी के बाएं दूसरा, अर्थात टी हमारा कहाँ हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा। टी हमारा कहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा। कोई दिक्कत? अब चलिए देखिए आगे क्या कहता है कि क्यू जो है ना टी और एस के बीच में, अर्थात आप देखिए यहाँ से हमें पता चल गया टी जो है टी और ये एस के बीच में कौन हमारा क्यू, अर्थात क्यू हमारा यहाँ पे हो जाएगा, तो ऑटोमेटिक हमारा यू यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि एस जो है क्यू और यू के बीच में है। अब एक हमारा बचा कौन, आर बचा है, तो आर हमारा कहाँ होगा, यहाँ पे हो जाएगा। अब कहता है कि क्वेश्चन कहता है कि एस के सामने कौन बैठा हुआ है। अब देखिए सामने का मतलब होता है कि जो फ्रंट पे है। अब देखिए आर के सामने कौन हो गया, एस हो गया, ठीक है। देखिए पी के सामने कौन हो गया, क्यू हो गया, और देखिए और यू के सामने कौन हो गया, टी हो गया। तो हमें पूछा है कि एस के सामने, तो एस के सामने हमारा कौन है, आर है। आर हमारा कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत समझने में, कोई परेशानी? चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा, तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कहता है क्या, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि चार अक्षर समूह दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी तरह से संगत है और एक असंगत है। उस अक्षर समूह का चयन करें जो अन्य से असंगत है, मतलब कि जो भिन्न है। अब चलिए ऑप्शन नंबर ए से चलते हैं। अब हमारा ऑप्शन नंबर ए क्या है कि जेड यू पी है। अब जेड यू पी है। अब एक चीज़ बताइए कि जब हम लोग जेड से यू पे जा रहे हैं तो कितना कम हो रहा है, देखिए पाँच कम करके लिखा जा रहा है, क्योंकि जेड छब्बीस यू कितना होता है इक्कीस, तो छब्बीस में से पाँच जाएगा तो इक्कीस हो जाएगा। फिर देखिए यू से कहाँ जा रहे हैं हम लोग, पी पे जा रहे हैं, फिर देखिए यहाँ पे भी पाँच कम हो रहा है, मतलब यू इक्कीस पी सोलह, पाँच कम करके लिखा जा रहा है। कोई दिक्कत समझने में? चलिए अगला देखिए हमारा क्या है, ऑप्शन एल जी और बी है। अब देखिए एल कितना हमारा है बारह, बारह से कहाँ जा रहे हैं, जी से सात पे जा रहे हैं। फिर देखिए यहाँ पे भी पाँच कम हो रहा है, यहाँ पे भी हमारा क्या हो रहा है कि पाँच कम करके लिखा जा रहा है। फिर देखिए जी से बी पे जा रहे हैं तो जी कितना सात, बी कितना दो, फिर देखिए पाँच कम करके लिखा जा रहा है। कोई दिक्कत? अब अगला ऑप्शन आइए एफ ए और यू. अब देखिए एफ कितना होता है छः नंबर पे, अब ए कितना होता है एक नंबर पे होता है, तो फिर देखिए पाँच कम करके लिखा जा रहा है। फिर देखिए ए से यू पे जा रहे हैं तो ए से यू पे जा रहे हैं कितना हो रहा है, देखिए छः कम हो रहा है। अभी हम लोग बताए थे ना, एक कम करेंगे तो जेड, दो कम करेंगे तो वाई, तीन कम करेंगे तो एक्स, चार कम करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा डब्लू, पाँच कम करेंगे तो बी और छः कम करेंगे तो यू. अर्थात यहाँ पे कितना कम हो रहा है, छः हो रहा है, ठीक है। अब अगला ऑप्शन हमारा क्या है, एम एच सी। अब एम कितना तेरह, तेरह से कहाँ जा रहा है आठ पे, देखिए पाँच कम हो रहा है। फिर देखिए आठ से कहाँ सी तीन, फिर देखिए पाँच कम हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे हमको दिख रहा है क्या कि ऑप्शन नंबर जो हमारा ए है, ऑप्शन नंबर जो बी है और ऑप्शन नंबर जो हमारा डी है, तीनों में क्या हो रहा है कि समान लॉजिक है। समान लॉजिक का मतलब क्या है कि प्रत्येक अक्षर के बीच जो डिस्टेंस है पाँच का डिस्टेंस है। कितने का डिस्टेंस है, पाँच का डिस्टेंस है। बट ऑप्शन नंबर सी में देखिए पहले अक्षर से दूसरे अक्षर के बीच पाँच का डिस्टेंस है, बट दूसरे से तीसरे के बीच कितना का डिस्टेंस हो रहा है, छः का हो रहा है। अर्थात सबसे अलग और सबसे भिन्न कौन है, तो ऑप्शन नंबर सी है। इसीलिए ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत समझने में? आगे चले, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि छह विद्यार्थी अनिमा, रोहित, किरण, सीमा, जया और मनीष एक विद्यालय के शीर्ष छह रैंक धावक। कहता है कि एक विद्यालय इसके शीर्ष छह रैंक के धावक हैं जो मतलब, फिर कहता है कि रोहित की रैंक किरण और सीमा की रैंक के बीच है। कहता है रोहित चौथे रैंक पे है, जया और सीमा की रैंक के बीच दो विद्यार्थी है, सभी छह विद्यार्थी के बीच जया सबसे निचली रैंक पे है, तो मनीष की रैंक अनिमिका की रैंक से ठीक ऊपर है, तो पांचवीं रैंक पे कौन है। ठीक है, कहता है कि पाँच नंबर रैंक पे कौन है, ये चीज़ हमें कहता है ज्ञात करने के लिए। कोई दिक्कत? चलिए अब देखिए सबसे पहले कहता है कि छः विद्यार्थी है। कितना विद्यार्थी है यहाँ पे, छः विद्यार्थी है। छः विद्यार्थी ले लीजिए, कितना हो गया हमारा, ये दो हो गया, तीन चार पाँच और एक, छः विद्यार्थी हो गया। ठीक है, ये हो गया पहला रैंक, ये हो गया दूसरा रैंक, ये हो गया तीसरा रैंक, ये हो गया चौथा, ये हो गया पांचवा और ये हो गया छठा। क्वेश्चन पढ़िएगा। सबसे पहले कहता है कि रोहित की रैंक जो है किरण और सीमा की रैंक के बीच है, बट रोहित का जो रैंक है ना चौथा रैंक है। रोहित का रैंक कौन सा है, चौथा है। तो सबसे पहले रोहित को चौथे रैंक पे रख लेंगे। अब इतना तो पता चल गया किरण यहाँ होगा तो सीमा यहाँ होगी, अगर सीमा यहाँ होगी तो किरण बहिना यहाँ होगी, इतना तो पता चल गया। इन दोनों जगह को छोड़ दे, यहाँ पे तीसरा कोई और नहीं आ सकता। अब आगे पढ़ता है, कहता है कि जया और सीमा की रैंक के बीच दो विद्यार्थी। अब जया और सीमा जो होगी, अब जया और सीमा के बीच दो विद्यार्थी है। आगे पढ़ते यहाँ से भी हमें पता नहीं चल रहा। आगे कहता है कि सभी छह विद्यार्थियों के बीच जया सबसे निचली रैंक पे, अर्थात जो जया है ना सबसे निचली मतलब कि छः रैंक पे है, तो जया कितना रैंक पे हो गया, छः रैंक पे हो गया। अब देखिए यहाँ पे पढ़िए, थोड़ा ऊपर चलिएगा, यहाँ पे क्या कहता है कि जया और सीमा की रैंक के बीच जो है ना दो विद्यार्थी है। कितने विद्यार्थी है, दो विद्यार्थी है। अब एक चीज बताइए कि जया यहाँ पे है, अब रोहित यहाँ पे है तो रोहित यहाँ पे है तो यहाँ पे सीमा हो नहीं सकते, अर्थात सीमा हमारा कहाँ होगी, तीन नंबर पे होगी। अगर सीमा तीन नंबर पे होगी तभी तो जया और सीमा के बीच दो विद्यार्थी होगा, एक रोहित होगा और एक हमारा कौन हो जाएगी, किरण, एक कौन हो जाएगी, किरण हो जाएगी, क्योंकि ये रोहित भैया जो है किरण और सीमा के बीच में है भाई। समझ में आया? तो चार नंबर पे कौन हो गया, चार नंबर पे हो गया रोहित, पाँच पे किरण, छः पे जया और तीन पे कौन हो गया, सीमा। अब आगे कहता है क्या कि मनीष की जो रैंक है ना अनिमा की रैंक से ठीक ऊपर है, तो अनिमा इसका मतलब क्या हो जाएगा हमारा, अनिमा हो जाएगा दो नंबर पे, तभी तो उसके ठीक ऊपर कौन हो जाएगा हमारा, मनीष भैया हो जाएंगे। तो मनीष भैया कहाँ हो जाएंगे, सबसे ऊपर हो जाएंगे मनीष, ठीक है, मनीष हो जाएंगे। अब हमसे देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि पांचवीं रैंक पे कौन है, पांचवीं रैंक पे कौन है। तो देखिए आप पांचवीं रैंक पे कौन है, तो पांचवीं रैंक पे हमारी किरण है। पांचवीं रैंक पे कौन है, किरण है, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप देख सकते हैं पांचवीं रैंक पे किरण है, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत समझने में भाई, इससे आसान भाषा में आपको कोई नहीं समझाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए हमारा, देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है। तो देखिए अगला क्वेश्चन कहता है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली संख्या से संबंधित है, ठीक है। कहता है कि जो दूसरी पहली संख्या जिस प्रकार से दूसरी संख्या से संबंधित है उसी प्रकार से तीसरी संख्या किससे संबंधित है। तो ये बहुत ही सिंपल लॉजिक आसानी से कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए ग्यारह को क्या लिखा गया है, एक सौ इक्कीस लिखा गया। कैसे लिखा गया, तो ग्यारह का इसने क्या किया कि वर्ग कर दिया, तो ग्यारह का वर्ग करके कितना लिखा है, एक सौ इक्यासी लिखा है। तो उसी तरह से सत्रह का वर्ग कर दीजिए, सत्रह का वर्ग कितना होता है हमारा, दो सौ नब्यासी होता है ना, दो सौ नवासी। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही सिंपल लॉजिक था। चलिए अगली क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन थोड़ा ध्यान देने वाली है, ठीक है, थोड़ा ही ध्यान दीजिएगा, ये भी हो जाएगा। कहता है कि एक निश्चित कूट भाषा में एस एल एम को संतावन छत्तीस तीन उनचालीस लिखा जाता है और ट्वाई को साठ पैंतालीस पचहत्तर लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में क्लियर को क्या लिखा जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कहता है क्या कि एस एल ए एम इसको क्या लिखा जा रहा है, देखिए तो संतावन छत्तीस तीन और उनचालीस लिखा जा रहा है। सबसे पहले क्या कीजिए आप लोग इसको नंबरिंग कर लीजिए। देखिए एस कितना होता है उन्नीस, एल कितना बारह, ए कितना वन, एम कितना होता है तेरह। अब एक चीज़ बताइए, अगर उन्नीस से संतावन जा रहे हैं तो उन्नीस में कितना देखिए तीन से गुना हो रहा है, तो उन्नीस तक कितना हो रहा है संतावन। देखिए फिर बारह में तीन से गुना कीजिए तो बारह तिया कितना हो रहा है हमारा छत्तीस हो रहा है, अर्थात इसके प्रत्येक अक्षर में तीन से गुना करके लिखा जा रहा है। उन्नीस तिया संतावन, देखिए बारह तिया छत्तीस, एक गुने तीन तीन और तेरह तिया उनचालीस। मतलब क्या कि प्रत्येक अक्षर का जो संख्यात्मक मान होता है, जो उसका न्यूमेरिकल वैल्यू होता है, उसमें तीन से गुणा करके उसने इस कोडिंग को लिख रहा है संतावन छत्तीस तीन उनचालीस लिख रहा है, ठीक है। फिर देखते हैं यही लॉजिक ट्वाई में है कि नहीं।
तो टी ओ वाई, टी कितना होता है बीस नंबर पे, तो बीस उन्नीस तीन कितना देखिए साठ लिखा है। फिर देखिए वो कितना होता है पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस देखिए लिखा है तो पैंतालीस लिखा है। फिर देखिए वाई कितना होता है पच्चीस, तो पच्चीस तिया पचहत्तर। अर्थात यहाँ पे भी वही लॉजिक है कि तीन से मल्टीप्लाई करके ही लिखा जा रहा है। तो आगे भी हमें वही काम करना होगा, तो आगे भी हमें वही काम करना होगा। तो आगे हमारा क्या है क्लियर है, तो C L E A R. अब देखिए क्लियर है, तो सी कितना नंबर तीन, तीन का तीन से गुना करेंगे कितना हो जाएगा नौ, एल कितना होता है बारह नंबर पे बारह में तीन से गुना करेंगे कितना हो जाएगा बारह तिया छत्तीस हो जाएगा। ई कितना होता है पाँच, पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा। ए कितना एक, तो दूने तीन कितना हो जाएगा तीन, और आर कितना होता है अठारह, अठारह तिया कितना होता है हमारा चौवन, कितना होता है चौवन होता है, अठारह तिया चौवन होता है, इसीलिए अठारह तिया चौवन। अब देखिए ऐसा ऑप्शन आपके पास कौन सी है, ऐसा ऑप्शन आपके पास कौन सी है मिलाइए। देखिए option number A, option number A देखिए लास्ट में इक्यावन है, होगा नहीं क्योंकि लास्ट में कितना चौवन है, देखिए इसे संतावन है, होगा नहीं। अब ऑप्शन नंबर देखिए सी और डी देखिए, अब डी में देखिए तिरसठ से शुरू है, डी भी नहीं होगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए सी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। मिला लीजिए तिरानवे इकसठ तिरपन चौवन, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो रहा है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो रहा है ऑप्शन नंबर सी। समझ में आया भाई लॉजिक क्या है? तो प्रत्येक अक्षर के संख्यात्मक मान में तीन से गुना करके लिख रहा है, तो हम भी वही काम करेंगे, तीन से गुना करके लिख दिए, हमारा आंसर आ गया सी। कोई दिक्कत? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन है ना बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है, आप लोग को इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से करना है, ठीक है। थोड़ा इसको हम जगह भी चाहिए। चलिए अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कहता है क्या कि जो रबली है ना, रबली का कोई भाई नहीं है, ठीक है, जो रबली है रबली का कोई भाई नहीं है। कहता है कि गिरिमा जो है ना अर्जुन की पत्नी है। जो हमारा गिरिमा है, गिरिमा होती है ना, गिरिमा एक लड़की नाम है, ये क्या है कि अर्जुन की पत्नी है। किसकी पत्नी है? अर्जुन की पत्नी है। कौन? गिरिमा। अब देखिए यहाँ पे कौन हो जाएगा? गिरिमा। गिरिमा कौन है? तो ये अर्जुन की पत्नी है। किसकी पत्नी है? तो अर्जुन की पत्नी है। फिर कहता है क्या कि जाकिर है ना मालवी का पति है। अब जो जाकिर है वो क्या है कि मालवी का पति है। मान लीजिए जाकिर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। किसका जाकिर किसका पति है? तो मालवी का पति है, ठीक है, मालवी का पति है। फिर आगे पढ़िए, जो जो कहता है हम लोग आगे कहता है कि छाया है ना रबली की पुत्री है। जो हमारी छाया है वो क्या है कि रबली की पुत्री है। अब देखिए रबली यहाँ पर जगह, तो रबली की पुत्री कौन हो गई हमारा? छाया हो गई, ठीक है, छाया हो गई। चलिए कहता है कि जो फितमा है ना अर्जुन की पुत्री है, तो अर्जुन की पुत्री कौन हो गया हमारा? फितमा हो गया। चलिए फितमा कहता है कि मालवी जो है ना रबली की माँ है, अर्थात जो रबली की जो माँ है ये कौन है? मालवी। रबली की माँ कौन है? मालवी है। चलिए मालवी हो गई। फिर कहता है क्या कि गिरिमा है ना छाया की मौसी है। ये जो गिरिमा है, ये जो गिरिमा है, गिरिमा क्या है कि छाया की मौसी है, छाया की मौसी है। अर्थात ये जो गिरिमा हो गए ये जो रबली है इसकी कौन हो गई, बहन हो गई, इसकी कौन हो गई, तो बहन हो गई, कौन हो गई, बहन हो गई। तो आगे क्वेश्चन पूछता है क्या कि गिरिमा और जाकिर से क्या संबंध है। अब एक चीज बताइए, रबली की बहन कौन हो गई, गिरिमा हो गई। किसकी बहन, रबली की बहन हो गई। और रबली की माँ कौन है, मालवी है। तो इस नाते से गिरिमा का भी माँ कौन होगा, मालवी होगा। और रबली की माँ मालवी है और मालवी के पति कौन है, जाकिर है। तो रबली के पिता कौन हो जाएगा, जाकिर हो जाएगा। तो गिरी का भी पिता कौन हो जाएगा, जाकिर हो जाएगा। अर्थात जाकिर और गिरी में क्या संबंध है, तो पिता और पुत्री का संबंध है। पिता और क्या हो जाएगा, पुत्री का संबंधित हो जाएगा। जाकिर क्या होगा, गिरिमा की पिता होगी और गिरिमा क्या होगा, जाकिर की पुत्री होगी। ठीक है, तो आप देखिए हमारा ऑप्शन क्या देगा, तो ऑप्शन दिया गया पुत्री, बहू, साली और बहन। तो बहू साली बहन तो होगी नहीं, आंसर क्या हो जाएगा हमारा, पुत्री हो जाएगा। अर्थात जो गिरिमा है जाकिर की क्या है, पुत्री है। अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझने में कहीं पे कोई दिक्कत है? अरे भाई समझने में कोई दिक्कत है? जो जो क्वेश्चन का था वो चीज़ हम करते गए और उससे हमको संबंध निकालना था, हमने संबंध निकाल दिया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, तो हमारा देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उस निश्चित कूट भाषा में क्लेम को डी सी ओ क्यू के रूप में लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में कुक को किस रूप में लिखा जाएगा। ठीक है, कहता है क्लेम। <coughs> अब देखिए सी ए एल एम, क्लेम को क्या लिखा जा रहा है यहाँ पे देखिए डी सी ओ क्यू लिखा जा रहा है। अब देखिए कैसे लिखा जा रहा है, देखिए सी से डी पे जा रहा है कितना, देखिए प्लस एक करके लिखा गया। फिर देखिए ए से कहाँ जा रहा है, सी पे देखिए प्लस एक करके लिखा जा रहा है। फिर देखिए एल से कहाँ जा रहे हैं, सॉरी ए से डी सी पे जा रहे हैं तो दो हो रहा है ना, प्लस दो हो रहा है, सॉरी प्लस दो। एल से ओ पे जा रहे हैं देखिए करना प्लस तीन हो रहा है। फिर देखिए एम से क्यू पे जा रहे हैं कितना हो रहा है, प्लस चार हो रहा है। अर्थात पहले पहले अक्षर पे जा रहे हैं तो प्लस एक, फिर दूसरे से दूसरे पे जा रहे हैं तो प्लस दो हो रहा है, फिर देखिए तीसरे से तीसरे पे जा रहे हैं तो प्लस तीन हो रहा है, फिर देखिए चौथे से चौथे पे जा रहे हैं तो प्लस चार हो रहा है। वही काम हमें आगे भी करना होगा, वही काम हमें आगे भी करना होगा। तो देखिए हमारा क्या है, कुक है, तो कुक में भी क्या करना है कि पहले अक्षर के बीच क्या करना है कि प्लस का एक करेंगे, सी में प्लस एक करेंगे तो डी होगा, फिर दूसरे में क्या करेंगे प्लस का दो करके लिखेंगे तो ओ में, ओ में दो प्लस करेंगे कितना हो जाएगा हमारा, क्यू हो जाएगा, क्योंकि पंद्रह दो कितना हो जाएगा सत्रह। फिर देखिए ओ में तीन प्लस करेंगे, चूंकि तीसरे तीसरे पे जा रहे हैं तीन करेंगे तो अठारह आर हो जाएगा, पंद्रह तीन अठारह। फिर के में कितना करेंगे प्लस का चार करेंगे, तो के में प्लस का चार करेंगे तो ग्यारह चार पंद्रह क्या हो जाएगा हमारा, ओ हो जाएगा। तो हमारा कौन सा वर्ड आ गया, तो हमारा आ गया डी क्यू आर ओ। अब देखिए डी क्यू आर ओ कौन सा ऑप्शन है, तो देखिए ऑप्शन नंबर ए हमारा देखिए तो D R O Q option number A तो होगा ना, क्योंकि डी आर क्यू है। देखिए बी देखिए डी क्यू आर ओ, हाँ ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा डी क्यू आर ओ।
समझ में आया? तो प्रत्येक अक्षर में क्या हो रहा है कि एक एक का वृद्धि करके लिख रहे हैं, पहला से पहला एक, दूसरा दूसरा दो, तीसरा तीसरा तीन, चौथे चौथे चार, एट करके लिख रहे हैं। तो इसमें भी वही काम करना है, पहले से पहले के बीच एक, फिर दूसरे दूसरे के बीच दो, तीसरे तीसरे के बीच तीन, चौथे चौथे के बीच चार, एट करके लिख देंगे। तुम्हारा आंसर क्या आ जाएगा, D Q R O, option number B हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ में आया? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या आपका है। तो अगला क्वेश्चन कहता है क्या कि एक निश्चित कूट भाषा में M A G N E T को H F T I G O लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में C U L P R I T को क्या लिखा जाएगा, क्या लिखा जाएगा। अब देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, थोड़ा भी अगर समझ जाइएगा तो मजा आ जाएगा। कहता है कि ए एम, सॉरी, कहता है क्या कि M, M A G N E T को उसने देखिए क्या लिख रहा है, वो लिख रहा है क्या, लिख रहा है H F T I J O लिख रहा है, ठीक है, ये लिख रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे इसने क्या किया है, देखिए जब पहला जो एम से एच पे जा रहे हैं तो इसने क्या किया कि माइनस का पाँच करके लिख दिया। फिर देखिए ए से एफ पे जा रहे हैं, इसने क्या किया कि प्लस का पाँच कर दिया। फिर जो हमारा दूसरा अक्षर इसने क्या किया, इसका अपोजिट लिख दिया, क्या किया, इसका अपोजिट लिख दिया, क्या क्या है कि इसका अपोजिट लिख दिया। फिर जो तीसरे अक्षर इसने फिर क्या किया, इसमें भी पाँच कम कर दिया। फिर देखिए जो अगला अक्षर चौथा है इसने क्या किया, देखिए इसमें पाँच प्लस कर दिया। फिर देखिए जो अगला अक्षर इसमें फिर देखिए इसने क्या किया कि पाँच कम कर दिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लॉजिक क्या दिख रहा है, तो यहाँ पे लॉजिक देखिए बहुत ही मज़ेदार लॉजिक है। तो लॉजिक यह है कि जितना भी कॉन्सोनेंट अक्षर है, जितना भी कॉन्सोनेंट अक्षर है उसको क्या क्या है कि उसमें पाँच कम करके लिख रहा है। क्या करें, देखिए एम भी कॉन्सोनेंट है, देखिए एन भी कॉन्सोनेंट है, जी तो एक, एक बीच वाले को अपोजिट कर रहा है सिर्फ, और लास्ट वाला टी देखिए है कॉन्सोनेंट। तो जितना भी कॉन्सोनेंट अक्षर है देखिए सभी में पाँच कम हो रहा है, और जो वोवेल लेटर देखिए उसमें पाँच एड करके लिखा जा रहा है, कितना, तो पाँच एड करके लिखा जा रहा है, और बीच का एक अक्षर को अपोजिट करके लिखा जा रहा है। अपोजिट बोल सकते हैं, या इधर से चलेंगे तो दूसरा तीसरा अक्षर, और इधर से चलेंगे तो कौन सा अक्षर हो जाएगा, चौथा अक्षर हो जाएगा, ठीक है। तो उसी हिसाब से अगले में भी हमको ऐसा ही करना होगा। तो चलिए अगले में देखते हैं। तो अगला देखिए हमारा क्या है, ठीक है, अगला देखिए, अगला हमारा क्या है, तो अगला हमारा है C U L P R I T. अब देखिए विपरीत कौन होगा, इधर से तीन नंबर होगा तो इधर से कौन हो जाएगा चार नंबर, अर्थात एल या पी दोनों में से कोई एक विपरीत अक्षर होगा। तो इन दोनों को पहले हम छोड़ देते हैं, इनको हम ऑप्शन से छांट लेंगे, पहले इधर हम करते हैं। अब देखिए सी हमारा क्या है, कॉन्सोनेंट है तो माइनस हो जाएगा, तो सी में अगर पाँच माइनस करेंगे तो कौन सा अक्षर आएगा, तो हमारा एक्स आएगा, ठीक है। यू में क्या होगा, यू क्या है हमारा वोवेल है तो प्लस का पाँच हो जाएगा इसमें, तो प्लस का पाँच होगा इसमें तो क्या हो जाएगा हमारा जेड हो जाएगा, अर्थात एक्स जेड। फिर इसको छोड़ दिया, आर हमारा क्या है कॉन्सोनेंट है तो पाँच का माइनस हो जाएगा, तो पाँच माइनस होगा तेरह हो जाएगा एम। फिर आई हमारा क्या है आई हमारा क्या वॉवेल है, फिर देखिए इसमें पाँच का प्लस हो जाएगा तो पाँच का प्लस होगा तो क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। फिर ये टी हमारा क्या कॉन्सोनेंट है तो पाँच का माइनस हो जाएगा ओ हो जाएगा, ठीक है। अब ऑप्शन मिलाइए तो एक्स जेड वाले कौन कौन से हैं, तो एक्स जेड वाले जो हमारा शुरू से हैं तो ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी, अर्थात ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी छट गया हमारा। अब देखिए एक्स जेड, एक्स जेड के बाद अब देखिए अगर एल का अपोजिट करेंगे तो एल का अपोजिट क्या होता है हमारा, एल का अपोजिट ओ होता है। एल का अपोजिट अगर ओ होता है, अगर मान लीजिए एल का अपोजिट यहाँ पे ओ करते हैं सपोज that, तो पी हमारा क्या कॉन्सोनेंट है तो घटेगा, तो पी कितना होगा घटेगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा के आ जाएगा। यहाँ पे चलिए के आ रहा है, लेकिन के के बाद यहाँ क्या हो रहा है एम हो रहा है, लेकिन यहाँ क्या आई है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा और यहाँ पे एल का विपरीत भी नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं कि एल में माइनस करेंगे पाँच, तो एल बारह में से पाँच जाएगा कितना हो जाएगा सात, अर्थात जी होगा, और पी का उल्टा पी सोलह तो क्या हो जाएगा के हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर बी देखिए X Z G K M N O, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत समझने में यहाँ तक कोई तकलीफ? चलिए अगला क्वेश्चन पे चलें। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन देखिए, तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, तो अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है क्या, देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि उस विकल्प का चयन कीजिए जिसका तीसरे पद से वही संबंध है जो दूसरे पद से पहले पद से है, ठीक है, जो दूसरे पद के पहले पद से है। अब देखिए हमारा क्या लिखा हुआ है, इंसर्ट की N I X T R, तो सेकेंड को क्या लिखा जाएगा, ठीक है, यही चीज़ें हैं। यहाँ पे देखिए इसने क्या किया है कि बहुत ही मज़ेदार लॉजिक है, पहले इसको समझते हैं, I N S E R T, इसको क्या लिखा है देखिए N I N I X Z, उसके बाद क्या लिखा है टी आर। देखिए इसने क्या किया है कि शुरू के जो दो अक्षर इसको अपोजिट मतलब विपरीत करके लिख दिया, पलट के लिख दिया। पहले आई है तो बाद में आई कर दिया, और पहले एन है तो लास्ट में एन है तो पहले एन कर दिया। और बीच का जो दो अक्षर है इसमें क्या किया है देखिए, इसमें क्या किया है, इसमें क्या किया है, इसने क्या किया पाँच माइनस कर दिया, पाँच दोनों में क्या किया है कि पाँच कम करके लिखा है। अब देखिए इसमें सबसे पहले पहला क्या किया कि पाँच ऐड किया, तो एस में पाँच ऐड करेंगे तो कितना होता है उन्नीस, अब पाँच चौबीस हो गया, तो चौबीस में क्या होता है एक्स होता है। इसमें क्या किया पाँच माइनस कर दिया तो कौन हो गया हमारा जेड हो गया। फिर लास्ट वाले को भी क्या किया देखिए दोनों को पलट दिया, लास्ट वाले को पहले और पहले वाले को लास्ट कर दिया, अर्थात कि शुरू के दो अक्षर और लास्ट के दो अक्षर को पलट के लिख रहे हैं, मतलब कि उसको पलट दे रहे हैं, और बीच के दो अक्षर में क्या कर रहे हैं कि पाँच, ये पहले में पाँच प्लस और दूसरे में पाँच माइनस करके लिख रहे हैं। तो वही काम हमको यहाँ भी करना होगा।
वही काम हमको यहाँ पर भी करना होगा, ठीक है। देखिए अब वही काम करते हैं, वही काम यहाँ भी करते हैं। तो सेकेंड, सेकेंड है तो दोनों अक्षर को पहले पलटना है, तो हमारा क्या हो जाएगा, ई और एस हो जाएगा, ठीक है। अब बीच वाले दो है, तो पहले में पाँच एड करेंगे तो पहले में पाँच सी थ्री पाँच एड करेंगे तो आठ, आठ में हमारा क्या होता है, एच होता है, और दूसरे में पाँच माइनस करेंगे तो दस, ओ कितना पंद्रह, पाँच माइनस करेंगे दस, दस में हमारा क्या होता है, जे होता है। फिर देखिए अब लास्ट वाले दोनों को पलटना है तो डी पहले आएगा और एन लास्ट में आएगा। देखिए हमारा ऑप्शन कौन सा है, E S H J D N. अब देखिए ई एस, ई एच वाले तो होगा नहीं, ई एच वाले होगा नहीं। अब ऑप्शन नंबर ए और सी में देखिए, ई कहता है कि E S H J D N, अर्थात ऑप्शन नंबर ए ही हमारा क्या हो रहा है, करेक्ट आंसर हो रहा है, ऑप्शन नंबर ए हो रहा है। कोई दिक्कत? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। तो अगला क्वेश्चन बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। तो अगला क्वेश्चन कहता है क्या है कि दिए गए पैटर्न को का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या का चयन करें जो इसमें प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। कहता है कि जो प्रश्न चिन्ह दिया गया यहाँ पे कौन सी संख्याएं आ सकती है। अब देखिए ये जो लिखी गई है डायग्राम कैसे लिखा गया, इसने क्या किया है कि ये जो चौंसठ है ना, चौंसठ को हम देखिए कैसे लिख सकते हैं। तो जो चौंसठ जो लिखा गया इसको क्या किया कि इसने चार का क्यूब करके लिख दिया, और जो सत्ताईस लिखा इसने क्या किया इसको तीन का क्यूब करके लिख दिया, और जिसका उसने क्यूब किया है ना, तो जिसका क्यूब किया है ना उस दोनों को आपस में गुना करके इसने बीच वाले को बारह लिख दिया, ठीक है। यहाँ पे सत्ताईस मान लीजिए सत्ताईस लिखा है ना, सत्ताईस को इसने तीन के पावर क्यूब कर दिया। तो जिसका जिसका किसका क्यूब किया है तो तीन का क्यूब किया है और सॉरी चार का और तीन का क्यूब किया है, तो जिसका क्यूब किया है उस दोनों को आपस में गुना करके बीच वाले लिख रहा है। फिर देखिए नीचे पाँच सौ बारह है, यहाँ पर भी चेक कर दे तो पाँच सौ बारह हमारा किसका क्यूब है, पाँच सौ बारह तो किसका क्यूब है, देखिए आठ का क्यूब है, ठीक है। अब देखिए एक सौ पच्चीस किसका क्यूब है, तो एक सौ पच्चीस हमारा पाँच का क्यूब है। अब देखिए दोनों को आपस में गुना कर दीजिए, दोनों को आपस में गुना कीजिए तो आठ पंचे कितना हो रहा हमारा चालीस, तो देखिए बीच वाला चालीस आ रहा है। तो वही काम हमको यहाँ पे भी करना है ना भाई, तो फटाफट करके कमेंट करो, फटाफट कमेंट करो, तब तक मैं कर रहा हूँ, कमेंट कीजिए फटाफट। चलिए तो कितना हमारा है दो सौ सोलह है, तो दो सौ सोलह किसका क्यूब है, तो दो सौ सोलह जो हमारा छः का क्यूब है, और तीन सौ तैंतालीस किसका क्यूब है, तो हमारा सात का क्यूब है, ठीक है, किसका क्यूब है, सात का क्यूब है। तो दोनों को गुणा कर दीजिए, छः और सात को गुणा कीजिए, सच्चा कितना हो जाएगा हमारा बयालीस हो जाएगा। तो देखिए बयालीस कौन सा ऑप्शन है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत? चलिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कहता है क्या, कहता है कि दिए गए संयोजन से सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन कीजिए जबकि दर्पण को इसी दाईं ओर रखा गया। कहता है कि दाईं ओर रखा गया, तो अब दर्पण में क्या होगा, इसका उल्टा प्रतिबिंब बनता है ना भाई, तो उल्टा बनाइए। देखिए दो का कैसे बनेगा हमारा, तो दो का ऐसे बनेगा, जेड हमारा ऐसे बनेगा, जी देखिए भैया हमारा ऐसा बन जाएगा, थोड़ा मोड़ा गलती हो जाए चलेगा ऊपर नीचे, टी ऐसे हो जाएगा और छः ऐसे हो जाएगा, लगभग में ऐसा बन रहा है। अब देखिए ऐसा कौन सा है, अब देखिए ऑप्शन नंबर ए तो हमारा ऐसा होने रहा है, क्योंकि ऑप्शन नंबर ए में देखिए दो का विपरीत ऐसा होगा, लेकिन ऐसा नहीं लिखा है, ऐसा इसने नहीं लिखा है। तो देखिए ये तो होगा नहीं। अब बी मिलाइए, देखिए बी मिलाइए, ऑप्शन में बी टू ठीक है, जेड भी ऐसा लिखा गया है, जी भी ठीक है, वाई भी ठीक है, टी भी ठीक है, अर्थात ऑप्शन नंबर जो बी हमारा है, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर दिया गया है कि छः T Y G Z two का जो दर्पण के सामने रखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी के जैसा ही प्रतिबिंब बन रहा है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option number B is right answer. कोई दिक्कत? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये सब। देखिए अगला क्वेश्चन कहता है क्या, तो कहता है कि दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन करें जो नीचे दिए गए श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पे आ सकती है। चलिए हम यहाँ पे आकृति थोड़ा ढंग से बना दें क्योंकि आप लोग को अच्छी तरह से नहीं दिख रहा है, ठीक है, हम यहाँ पे बनाते हैं। अब देखिए यहाँ पे कितना डायग्राम है, चार है, चार हमने बना ली। अब यहाँ पे क्या है, देखिए सबसे पहले यहाँ पर एक बूंद के हैं और एक ये लकीर है। इसमें क्या हो रहा है कि यहाँ पे दो बूंद के हैं, यहाँ पे दो बूंद के हैं और सीधे क्रम में दो लकीरें हो गई हैं। फिर यहाँ पे क्या हो गया, तीन बूंद के हो गए, यहाँ पे क्या हो गया कि तीन बूंद के हो गए, ठीक है, और थोड़ा टेढ़ी करके यहाँ पे तीन लकीरें हो गई। तो आगे क्या होगा, अब यहाँ पे क्वेश्चन, अब यहाँ पे आपको चीज देखिए अच्छी तरह से और क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो आकृति है ना, ये जो ये जो लकीरें हैं ये 45 डिग्री में घूम रहे हैं। कितने में घूम रहे हैं, 45 घूमेंगे। देखिए अगर ये 45 घूमेंगे तो ये सीधा हो जाएगा, और ये सीधा होता है ना, एक और यहाँ पे दे देता है, मतलब एक ये तो 45 घूमता है और इसके बदले में एक देता है, और जो एक बिंदु ये है ना, ठीक इसके सामने एक बिंदु और दे दिया। देखिए ये बिंदु तो यहाँ पे आई और इसके सामने एक दे दिया, तो वही काम यहाँ पे भी करेंगे। अब देखिए अब यहाँ पे भी जा रहे तो क्या होगा, 45 डिग्री फिर देखिए घूम रहा है, तो अब ये जो 45 घूमेगा तो फिर दो ऐसे बन गया, ये दो तो ये घूम गया बन गया, और एक फिर इसमें वृद्धि हो रहा है। अब देखिए इसके सामने, इसके सामने, फिर इसके सामने एक बूंद का यहाँ पे हो जाएगा। तो अब फिर देखिए आगे जब ये 45 घूमेगा तो सबसे पहले तीनों ऐसे घूम जाएगा, तीनों घूम जाएगा और एक का वृद्धि होगा तो ऐसे हो जाएगा, ठीक है। ये चलिए डायग्राम हो गया। अब देखिए तीन बूंद के हैं, तीन बूंद के हैं, तीन बूंद के, फिर इसके सामने बूंद का एक कहाँ जाएगा, यहाँ हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा। अब देखिए ऐसा ऑप्शन कौन है, देखिए ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं, ऑप्शन नंबर देखिए ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा क्योंकि इसमें दो ही बूंद के, देखिए ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा क्योंकि इसमें दो ही बूंद के। ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। देखिए चार लकीरें हैं और चार बूंद के हैं, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो रहा है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो रहा है। समझ में आया कितना घूम रहा है, तो 45 डिग्री घूम रहा है और एक एक लकीर का वृद्धि हो रहा है और एक जो बिंदु है ना ठीक उसके सामने सामने वृद्धि हो रहा है, सामने सामने वृद्धि हो रहा है। कोई दिक्कत? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए हमारा कह रहा है क्या, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उस विकल्प का चयन करें जिसमें दी गई आकृति अंतर्निहित है, घुमाने की अनुमति नहीं है। अर्थात जो ये आकृति ऐसा दिया गया है, कहता है कि दिए गए मतलब जो ऑप्शन दिया गया इसमें किसमें अंतर्निहित है। अब देखिए ऑप्शन नंबर ए में तो है ही नहीं, देखिए ऑप्शन नंबर ए में ऐसा आकृति है बट जो हमारा ये बिंदु है ऐसा है तो ये घुमाने की अनुमति नहीं क्योंकि बिंदु नीचे है। ऑप्शन नंबर बी में देखिए तो ऐसा तो है ही नहीं, इसमें है लेकिन इसको घुमाने की अनुमति नहीं, घुमा हुआ है। फिर देखिए ऑप्शन नंबर सी में भी देखिए है, तो ऑप्शन नंबर सी, हाँ ऑप्शन नंबर सी में देखिए ऑप्शन नंबर सी में देखिए गोल है, ऑप्शन नंबर सी में क्या है, गोल है, बट ये हमारा क्या है, सीधी लकीर है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी भी हमारा यहाँ पे एडजस्ट नहीं हो रहा, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं हो रहा। चलिए ऑप्शन नंबर डी में चलते हैं। ऑप्शन नंबर डी देखिए, हाँ ये सीधी लकीर है, ये ऐसे है, ऐसे है, ऐसे, अर्थात ऑप्शन नंबर डी में क्या है कि यह आकृति छुपा हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कोई दिक्कत? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। तो अगला क्वेश्चन कहता है, तो देखिए अगला क्वेश्चन कहता है क्या कि उस वेन आरेख का चयन करें जो निम्नलिखित वर्गों के बीच के संबंध को सबसे अच्छी तरीका से दर्शाता है। कहता है कि पृथ्वी, वन और वृक्ष। अब सबसे पहले बताइए कि पृथ्वी तो सबसे पहले होगा और इसी के अंदर कौन कौन आएगा, वन आएगा, पृथ्वी हो गया। अब देखिए हमारा क्या हो गया, वन हो गया। अब एक चीज़ बताइए, पृथ्वी हो गया, पृथ्वी के अंदर तो वन आएगा, लेकिन एक चीज़ बताइए, क्या वन के ही अंदर सभी वृक्ष आते हैं? क्या आप वृक्ष अपने घर पे नहीं लगाते? क्या अपने खेत में नहीं लगाते? क्या कि थोड़ी छोटे मोटे जो आ, हम लोग जिसको बोल बगीचा हो तो उसमें नहीं लगाते? वन का मतलब जहाँ पे बहुत सारे, बहुत बड़ा जंगल हो, बहुत बड़ा एरिया में हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, वन कहते हैं, ठीक है। तो वन, वन में भी जंग पेड़ आते हैं, वृक्ष आते हैं, बट क्या होगा कि सभी पेड़ वन में ही नहीं आएंगे, कहीं और भी आएंगे, ठीक है। तो कुछ, कुछ जो पेड़ होगा वन में भी, मतलब ये मान लीजिए वन हो गया, तो कुछ पेड़ हमारा क्या है कि वन में भी है, बट कुछ पेड़ हमारा अदर, अदर जगह भी हो सकता है। तो देखिए ऐसा कौन सा बन रहा है, तो ऐसा देखिए हमारा ऑप्शन नंबर बी बन रहा है, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि मेरी क्लास कैसा लगा है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप लोग।